किसी को भी मिर्गी आए ये पहले से पता नहीं होता ये अपरत्याशत है पर ये इतना कटे नहीं है कि समाला ना जा सके घबराए नहीं जिस किसी को भी मिर्गी आई हो उसे जितना संभव हो आरम दायक बनाए आपने डॉक्bean से सलाह लें और मिर्गी के इलाज और इमर्जेन्सिके दोरान क्या करें इस बारे में अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें आपको डॉक्ज़ ऐस्प्रै तभी इस्तमाल करें जब आपकी डॉक्टर ने इसकी सलाह दी हो मिटा सिफ नेजल स्प्रे का इस्तमाल कैसे करें बॉटल की ढखन को खोलें और बॉटल को धीरे से हिलाएं बॉटल को नीचे की तरफ अंगूटा और उपर पहली दो उंगलियों के बीच में उसको पकड़ कर रखें जब भी आप पहली बार इस्तमाल करें उसकी कुछ भूनों को हवा में निकाल दें जब भी आप नेजल स्प्रे पेशिंट की नाक में करेंगे तो गर्दन वो थोड़ा आगे की ओर उठाना पड़ेगा इस्प्रे के आगे वाले हिस्से को पेशिंट के नास्टिल में रखें और निजल सेप्टम से दूर और निजल स्प्रे बॉटल को दबाएं और पेशिंट को कुछ दिर रेस्ट में रहने दें फिर यही ब्रकिरिया उसके दूसरे नास्टिल में कर दें तीन से चार नेजल इस्प्रे एक आर्मिया कर सकते हैं कुछ गलतियां हो जाती हैं नेजल इस्प्रे यूज करने में जब आप नेजल इस्प्रे का इस्तमाल कर रहे हो जैसे की इस्तमाल करना भूल जाना डोजिस को छोड़ देना गर्दन गो गलत तरीके से रखना आगे की तरफ मोड कर रखना या पीछे की तरफ